इस बात से कोई इंकार नहीं कर सकता कि उस्ताद बड़े गुलाम अलीखां अपने समय के सर्वाधिक प्रतिभाशाली गायकों में से एक थे। उनका जीवन भी अच्छे और बुरे अन्भवों से भरा हुआ था। लेकिन कभी भी उन्होंने जीवन केस उतार चड़ाव के दौरान संगीत से अपने शौक को मरने नहीं दिया। उनकी आवाज में लचीलापन और चंचलता जो थी वही लोगों को उनका मुरीद बना देती थी। हलाकि संगीत का उनका करियर जादा लंबा नहीं चला लेकिन वह संगीत जगत में अपना एक अलग मुकाम बनाने में काम्याब रहें। उस्ताद बड़े गुलाम अली खां का जन पाकिस्तानी पंजाब के मशहूर शहर लाहोर के पास इस्थित गाओं केसुर में 2 अप्रेल 1902 में हुआ था। उनको संगीत विरासत में याद किया जाता है। उनके पिता अली बक्ष खां प्रसिद सारंगी वादक और गायक भी थे। उन्होंने संगीत का आपचारिक प्रसिक्षन अपने चाचा काले खां से लिया जो प्रसिद गायक और संगीत थे। वे रोजाना करीब 20 घंटे तक का बिहास करते थे और लाहौर मुंबई पोलकाता एवं हाइदराबाद उनका आना जाना लगा रहता था। वर्ष 1947 में जब भारत का बटवारा हुआ तो उस्ताद बड़े गुलाम अली खां लाहौर चले गए। उसके बाद वे भारत वापस आ गये और वे यहीं बस गये उस्ताद बड़े गुलाम अली खां ने करियर के शुरुआत में सारंगी बजाई और अपने चाचा काले खां के द्वारा लिखे गए गीतों को गाया। कलकता में 1938 में उनका पहला कंसर्ड उनके जीवन के लिए क्रांतिकारी साबित हुआ। इसके बाद वे प्रसिद गाय के तोर पर उभरे उन्होंने ठुमरी की नई शैली इजात की उन्होंने असंख ख्याल और ठुमरी गए जिन में से कुछ याद पिया किया है। कटे ना विरहा की रात तिरची ना जरिया के बान आये ना बालम और क्या करूं सजनी जैसे गीत आज भी संगीत प्रेमियों के जुबा पर चड़े हैं। शुरू में नहोंने फिल्म में गाने से मना कर दिया था लेकिन मुग्लेया आजम जैसी फिल्म में उन्होंने अपनी מת इस मूवी में तानसेन के लिए इस्तेमाल की गई। उनको इस बात के लिए बीस्वी सधी का तानसेन माना जाने लग झालादा